हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel all in one point में। दोस्तों देखिए, हम है revenue and law enforcement department के ऑफिशियल साइट पे हैं, जो कि दोस्तों बिहार की तरफ से जो रिक्रूटमेंट आई थी दस हज़ार पोस्ट का, उसी के बारे में हम दोस्तों बात करेंगे। दोस्तों यहाँ पर हम मेनली बात करेंगे कि आप लोग जो हमारे जो यूट्यूब पे वीडियो डाला गया है, जो कि आप लोग का अमीन का मैंने इंटरव्यू लिया है, तो उसमें ज़बरदस्त दोस्तों आप लोगों ने कमेंट किया है। और दोस्तों वो वीडियो जो है आप लोग के लिए एक तरह से हेल्पफुल साबित हुआ, लेकिन कुछ कैंडिडेट ऐसे भी हैं जिनको लग रहा है कि ये हकीकत नहीं है। तो दोस्तों और दोस्तों इस, इसमें हम कमेंट का भी आप लोग का रिप्लाई दे देंगे और आप लोग को फाइनल हम ये बता देंगे कि आपको ज्वाइन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, कि अगर मान लीजिए ज्वाइन करते हैं तो क्या होगा, अगर मान लीजिए बीटेक चल रहा है, सारे आपका सवाल जवाब यहाँ पर हम आपका करने वाले हैं। तो आप लोग जरूर चैनल पर सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन प्रेस करके रखिएगा ताकि आप आपसे अपडेट मिस नहीं हो, क्योंकि दोस्तों इस तरह का इन्फॉर्मेटिव अपडेट मैं आप लोग के लिए लेकर आते रहता हूँ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो मैं बात करूँगा, सबसे पहले मेरा जो वीडियो है जो कि अमीन का जो लिया गया है, ये दोस्तों आप लोग का ऑथेंटिक है, इसमें किसी तरह के जो है आप लोग का त्रुटि नहीं है कि ये वीडियो जो है हमारा ऑथेंटिक नहीं है। क्योंकि इसके हिसाब से अगर दोस्तों आप लोग को देखा जाए तो अमीन का जो है यहाँ पे खुद स्थिति उन्होंने बयान किया है। आप लोग कहते हैं कि इसमें क्या निगेटिव है, इसमें दोस्तों जो निगेटिव है उसके बारे में उन्होंने बताया और जो पॉजिटिव है उनके बारे में उन्होंने बताया। आप लोग ध्यान नहीं दिए हैं, आप लोग सिर्फ निगेटिव बात को ही ध्यान दिए हैं। बहुत सारे कैंडिडेट का सर इसमें कोई तरह का जो है आपको फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा है तो क्यों ज्वाइन करें। ये दोस्तों आप लोग के लिए जो है एक तरह से अगर पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं तो वो जल्दी एग्जिट मार लेंगे, इसका गारंटी है कि ज्वाइन तो करेंगे लेकिन वे जल्दी एग्जिट मार लेंगे। चलिए हम दोस्तों हम इसका कमेंट का रिप्लाई आपका पढ़ते हैं। यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं साथियों, ये जो है इसमें पूछा गया है कि दोस्तों भाई ये बहुत टफ जॉब है, पैसा भी शायद टाइम से नहीं देता है। ये बात बिल्कुल सही वाला बात है इन्होंने जो कहा है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। ये इन्होंने भाई एक पूछा है कि भाई अपनी नौकरी की इतनी बुराई कौन करता है। दोस्तों जो बात सही है इसके बारे में इन्होंने बताया, किसी तरह का गलत इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं दिया है। ज्वाइन तो सभी करेंगे लेकिन एक दो मंथ के बाद जो है वो छोड़ देंगे, जो अगर गवर्नमेंट का तैयारी प्रिपरेशन करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये कुछ कैंडिडेट है जो कि पूछते रहते हैं कि सर ये कैसा है, ये नहीं है। आप देख सकते हैं दोस्तों, इन्होंने एक कमेंट किया कि जेन्युइन और वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन दिए हैं, इसके लिए thank you, बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कि एएसओ कैंडिडेट जो है अपियर हुए हैं, कितने कैंडिडेट अपियर हुए थे, इसके बारे में मैं नहीं जानता हूँ। आप जो है आरटीआई के रिप्लाई के माध्यम से यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे पूछा है कि सर कानूनगो पे जॉब के बारे में भी बताइए प्लीज़, तो इसका भी मैं कोशिश करता हूँ। यहाँ पे पूछा है कि एक भाई ने कि भाई रविवार की छुट्टी मिलेगी कि नहीं मिलेगी। भाई ये बात कॉमन बात है, रविवार की छुट्टी सबके लिए मिलती है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि आपके अकॉर्डिंग अमीन का जॉब महा ख़राब है। बिल्कुल ख़राब है, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप लोग अपना ज्वाइन करके देख सकते हैं। ये बता रहे हैं कि छुट्टी को लेकर गलत इन्फॉर्मेशन दीजिए दीपक जी, इस तरह का कुछ कुछ कमेंट आया हुआ है। पूछा है कि एक एक कैंडिडेट पूछा है कि सर एक्स्ट्रा इनकम है कि नहीं है। मैं यहाँ पे दोस्तों आप लोग को बता देना चाहता हूँ कि एक्स्ट्रा इनकम आप पे डिपेंड करता है और आपके मोजे के हिसाब से डिपेंड करता है कि आपको किस मोजे में दिया गया है। दोस्तों यहाँ पे बताया गया कि संडे की छुट्टी रहती कि नहीं रहती है, तो बिल्कुल यहाँ पे संडे का छुट्टी रहती है। यहाँ पे बताया गया कि मैं नहीं जाऊँगा काउंसलिंग में, I got for BTech. अगर आपको लग रहा है कि जो है मेरा बीटेक टाइम अथी हो जाएगा, मैच कर रहा है, तो आप बीटेक अगर मान लीजिए लास्ट सेमेस्टर है तो कर लीजिए। अगर मिड सेमेस्टर है या फर्स्ट सेमेस्टर है तब आप बीटेक को स्किप, बीटेक को ही आप करिए, जॉब को स्किप कर दीजिए, क्योंकि उतना अच्छा जॉब ये नहीं है। मैं फिर भी बता देना चाहता हूँ आप लोग को, एक प्रखंड में कितने अमीन रहेंगे, एक प्रखंड नहीं दोस्तों, एक गांव के हिसाब से आपको यहाँ पे मिलेगा, एक अमीन रहता है, ठीक है। यहाँ पे पूछा है कि हम भी हम इंटरव्यू देंगे तो आप बिल्कुल दे सकते हैं। इतना दिक्कत है तो रिजाइन क्यों न क्यों नहीं मार दिया। ये देखिए दोस्तों, आपको कमेंट करने में बहुत इजी लगता है, लेकिन ये बात तो बिल्कुल सही है, रिजाइन मार देना ही चाहिए। अरे जब कॉन्ट्रैक्ट का जॉब है तो फिर सोचना क्या, अभी तुम्हारे लिए परमानेंट जॉब कहाँ है। बिल्कुल सही बात बोले हैं भैया आप कि ये कॉन्ट्रैक्ट का अगर जॉब है तो आपको जो है परमानेंट नहीं किया जाएगा। अभी आप देख सकते हैं कॉन्टैक्ट बेस नेम लेते ही लगता है कि धब्बा लग गया। बिल्कुल बात सही बोले हैं आप कि कॉन्टैक्ट के कहने के मतलब ही होता है कि धब्बा लग गया। इस तरह का देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे पूछा है शेफाली वर्मा जी, सब निगेटिव बता दिया, कुछ भी तो पॉजिटिव होगा, कुछ पॉजिटिव होगा तो ही नहीं बताया जाएगा। ये बात आप यहाँ पे देख सकते हैं, कुछ पॉजिटिव होगा तब ना हम बताएंगे। सब इन्होंने बताया कि सर ग्रेजुएशन सेशन कंप्लीट है, यूजीसी का सर्टिफिकेट है, आई ए आई सी टी से वैलिड नहीं है। ये आप अप, अपने हिसाब से देख लीजिए, इसके बारे में कुछ नहीं जानता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ बताया कि अमीन नौकरी के छोड़ने से पहले डॉक्यूमेंट निकालने में किसी तरह का प्रॉब्लम भी होगा, कोई तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा, आसानी से आप छोड़ सकते हैं, इसलिए फिफ्टी परसेंट वेटिंग में लिया गया है। ये बता सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे कुछ कुछ क्वेश्चन आया है कि सर छुट्टी के बारे में बताइए, मैंने बता दिया है।
LRC अमीन ज्वाइन करे कि नहीं करे, ये बहुत बड़ा दोस्तों आप लोग का यहाँ पे क्वेश्चन है। आप लोग अगर दोस्तों अच्छे ढंग के तैयारी अभी कर रहे हैं या करने वाले हैं या मतलब कर चुके हैं, तो आपको लग रहा होगा कि जो है पेपर जो है किस तरह का पेपर आया है। आप एसएससी जेई का भी तैयारी कर कर रहे होंगे, लेकिन आपको ये लग रहा होगा कि किस तरह का तैयारी करना चाहिए। तो आप लोग अगर अभी से मान लीजिए फ्रेशर कैंडिडेट है या कुछ दिन हो गया, लगभग दो साल हो गया तब तैयारी कर रहे हैं, अभी तक जॉब नहीं लगा है, तो आप इससे एग्जिट मार लीजिए, क्योंकि आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी जॉब है। अगर इसमें अगर एक बार हो जाती है तो आपको काम जम के लिया जाएगा, आपको यहाँ पे पढ़ने का कोई मौका नहीं मिलेगा। अगर आप पाँच साल से लगे हुए हैं, अभी तक कोई जॉब नहीं, पहला जॉब है, तब आप भाई बिल्कुल जॉब कीजिए, क्योंकि ये जॉब आपके लिए वरदान साबित होगा। क्योंकि जब तक कुछ नहीं है तब तक आपको कम से कम जो है तीस पैंतीस हज़ार का व्यवस्था आप लोग का यहाँ पे हो जाएगा। और दोस्तों आप लोग एक साल तक ही आपको इकतीस हज़ार के आसपास मिलेगा, बाद बाकी आपका पेमेंट कट के तेईस हज़ार मिलेगा। और आप अब जो कहते हैं कि इसके बारे में बताइए, तो इसके बारे में क्या बताएं, बस जितना है उतना ही हम यहाँ पे बताए हैं। मैंने पहले ही बता दिया कि जो कैंडिडेट पढ़ रहे हैं वो पढ़ाई ही कंटिन्यू करिए, क्योंकि इसमें जॉब में जाइएगा तो आपका लाइफ हेल्प हो जाएगा। फिर भी अगर आप चाहते हैं तो आप एक बार ज्वाइन करके देख लीजिए, आपको दो से तीन मंथ के अंतर्गत अगर आप बाहर नहीं आ गए तब मुझे बताइएगा, कमेंट कीजिएगा इसी नंबर पे, क्योंकि मेरा चैनल तो रहेगा ही। आप यहाँ पे देख सकते हैं, इन्होंने बताया कि रियल स्टोरी बिहाइंड LRC, ये बिल्कुल रियल स्टोरी है दोस्तों। आप लोग के लिए अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन ही मैं लाता हूँ। आप लोग बोले थे कि सर इस पे वीडियो बनाइए कि अमीन से मिलाइए। दोस्तों आप ये जो कह रहे कि अमीन से मिलाइए, अमीन से मिलाइए, ऐसे नहीं होता है दोस्तों। हमको कांटेक्ट करना पड़ता है, हमारे अंतर्गत आता है तो ही हम बताते हैं। किसी तरह के डिपार्टमेंट का बदनाम करने का बात नहीं है, लेकिन आप लोग ने जो है इस तरह का कमेंट, इस गलत गलत कमेंट किया है, ये बहुत कभी-कभी ख़राब भी लगता है। लेकिन मैं करूँगा क्या, ये तो जो है आप लोग का कर्म है, कीजिए, मेरा कर्म है वो मैं कर रहा हूँ। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही था। कोई भी क्वेरी रहेगा जो कमेंट कीजिएगा।